शनि की पहली राशि के बारे में जानते हैं। शनि की पहली राशि है मकर राशि। देखिए, मकर राशि की खास बात क्या है? इस पृथ्वी तत्व की राशि का जो स्वामी है वो शनि है, और इस राशि पर शनि का प्रभाव तो खैर होगा ही, क्योंकि शनि इस राशि का स्वामी है, लेकिन पृथ्वी तत्व होने की वजह से इस पर शनि और बुध दोनों का प्रभाव होता है। क्योंकि पृथ्वी तत्व का जो स्वामी है वो मरकरी है, वो बुध है, इसीलिए मकर राशि पर शनि और बुध दोनों का प्रभाव दिखाई देता है। बुध यहां पर व्यक्ति को बुद्धिमान बना देता है। मकर राशि के लोग सामान्यतः इंटेलिजेंट होते हैं, सामान्यतः बुद्धिमान होते हैं, आने वाले समय को पहचानना जानते हैं और समय के हिसाब से अपने आप को ढालने की कोशिश भी करते हैं। मकर राशि वाले लोग चालाक होते हैं, मौका परस्त होते हैं, सही मौके पे सही काम कैसे किया जाए, सही मौके पे सही हिट कैसे किया जाए, ये मकर वाले जानते हैं। और मकर वाले सामान्यतः धनवान भी होते हैं, फाइनेंशियली भी जीवन में बहुत तरक्की करते हैं। इस राशि के लोग अपने विषय में माहिर होते हैं। मकर राशि के जो लोग हैं, कोई भी सब्जेक्ट हो उनका, चाहे वो कलाकार हों, चाहे वो लेखक हों, चाहे वो इंजीनियर हों, चाहे वो डॉक्टर हों, मकर राशि के लोग जिस फील्ड में होते हैं उस फील्ड के बारे में परफेक्ट जानकारी उनके पास होती है, अपने विषय में महारथी होते हैं। ये राशि career और रोजगार को सीधा प्रभावित करती है। किसी भी व्यक्ति की kundli में अगर मकर राशि की स्थिति खराब है तो उसके career और रोजगार में दिक्कतें आनी शुरू हो जाएंगी। और किसी व्यक्ति की kundli में अगर मकर राशि ठीक है, मकर राशि की पोजीशन ठीक है, तो उसका रोजगार और उसका career बेहतर बना रहेगा। मकर राशि की सबसे बड़ी कमजोरी है कि ये बड़े अहंकारी होते हैं। सफलता जल्दी पा जाते हैं, बड़ी पा जाते हैं, लेकिन इस सफलता के चक्कर में ऐसा देखा गया है कि इनके अंदर अहंकार होता है, इनके अंदर अहंकार दिखाई देता है। इनको सलाह लेकर के एक पन्ना पहनना चाहिए। अगर ये एक पन्ना धारण करें तो उससे इनको लाभ जरूर होगा। और मकर राशि वालों को नित्य प्रातः उठ करके स्नान करके सूर्य को जल भी चढ़ाना चाहिए। तो मकर राशि के लोग दो काम जरूर करें। एक तो सलाह लेकर के एक पन्ना पहन लें, उससे मकर वालों को फायदा होगा। और दूसरा काम करें कि नित्य प्रातः उठ करके स्नान करके सूर्य भगवान को जल चढ़ाएं, उससे भी मकर राशि वालों को लाभ जरूर होगा।